रिटरनोइडा में दुकान खोलने को लेकर दो पक्षों में कहा सुनी देखते ही देखते मार पीट और फाइरिंग में तबदील हो गई यहां तक की गोली चलने की घटना भी सामने आई है वही बता दें गोली चलने से घटना स्तल के पास खड़ी एक महिला को गोली चा लगी है जिससे महिला गंभी रूप से घायल होकर जमीन पर गिर पड़ी गोली चलते ही चार उत तरफ अफरात अफरी का महौल बन गया सूशना मिलते ही मौके पहुँची पुलिस ने घायल महिला को उपचार के लिए हस्पिताल में भरती कराया है जहां उनका उपचार चल रहा है वही पुलिस ने मुकदमा दर्स कर जाच शुरू कर दी है ग्रेटर नॉइडा जौर्चा कोतवाली शेत्र में दुकान खोलने को लेकर दो पक्षों में जम कर मार पीट और फाइरिंग हुई फाइरिंग के दोरान घटनस्तल के पास खड़ी जगड़ा देख रही एक महिला को गोली लगने से वे घायल हो गई है गोली चलते ही चारो तरफ अफरत अफरी का महौल हो गया वही कई ग्रामिनों ने इसकी सूचना जार्चा कोतवाली शेत्र को दी सूचना मिलने पर मौकियों पहुंची पोलिस ने घायल महिला को दादरी के एक नीज़ी हस्पताल में उपचार के लिए भरती कराया है जहां उनकी हालत गंभीर होने के चलते नॉइडा के एकनीज़ी हस्पताल में उन्हें रेफर कर दिया गया वहीं पोलिस के आला अधिकारियों ने मुकदमा दर्सकर आरोपियों की तराश शुरू कर दी है टॉप स्टोरी ब्योरो के लिए नॉइडा से अमर सैनी की रेपोर्ट